Kullu जिला अतिरिक्त दंडाधिकारी अक्षय सूद ने कहा कि निर्वाचन प्रक्रिया में आम जनमानस की अधिक से अधिक भागीदारी से ही हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्था मजबूत होती है। इसलिए हमें प्रत्येक चुनाव में अपने मताधिकार का प्रयोग करना चाहिए और किसी भय या प्रलोभन के बगैर अपने विवेक के आधार पर मतदान करना चाहिए। शुक्रवार को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के उपलक्ष्य पर ढालपुर के अटल सदन के सभागार में आयोजित जिला स्तरीय समारोह की अध्यक्षता करते हुए एडीएम ने यह अपील की। उन्होंने बताया कि 25 जनवरी 1950 को भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई थी और वर्ष 2011 से इस दिन को पूरे देश में राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। निर्वाचन आयोग प्रत्येक चुनाव में मतदान की प्रतिशतता को बढ़ाने के लिए लगातार प्रयासरत है और मतदाता दिवस भी मुख्य रूप से इसी को समर्पित है। सभी पात्र नागरिकों के नाम मतदाता सूचियों में शामिल करने के लिए निर्वाचन आयोग ने ऑनलाइन और ऑफलाइन कई तरह से सुविधाएं प्रदान की हैं और इन सूचियों का नियमित रूप से पुनरीक्षण किया जाता है। इस वर्ष आयोग ने राष्ट्रीय मतदाता दिवस का थीम कोई भी मतदाता न छूटे रखा है। एडीएम ने कहा कि kullu जिला के चारों विधानसभा क्षेत्रों की मतदाता सूचियां 21 जनवरी को अंतिम रूप से प्रकाशित कर दी गई हैं। इसके बावजूद किन्हीं कारणों से अगर कोई मतदाता छूट गया है तो वह ऑनलाइन या ऑफलाइन आवेदन कर सकता है। इस अवसर पर निर्वाचन विभाग के तहसीलदार चुन्नीलाल ठाकुर ने एडीएम, अन्य अतिथियों, प्रतिभागियों और नए मतदाताओं का स्वागत किया और राष्ट्रीय मतदाता दिवस के इतिहास पर प्रकाश डाला। उन्होंने मतदाता पंजीकरण से संबंधित कई महत्वपूर्ण जानकारियां भी दी। समारोह के दौरान मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुनील अरोड़ा के संदेश और एक लघु वृत्त चित्र का प्रसारण भी किया गया। एडीएम ने सभागार में उपस्थित लोगों को स्वतंत्र, निष्पक्ष एवं शांतिपूर्ण निर्वाचन की गरिमा को अक्षुण्ण बनाए रखने की शपथ दिलाई। Kullu से ब्यूरो रिपोर्ट, k channel.